हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में क्लास फिफ्थ के वीक नंबर फोर की सब्जेक्ट मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 19 को सॉल्व करेंगे, जिसकी थीम है मैथमेटिकल गेम। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी वर्कशीट है एट फरवरी 2022 के लिए। यहाँ पर सभी अपना नाम लिखेंगे। टॉपिक है चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक व अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर ये है चित्र नंबर वन और ये है चित्र नंबर टू। यहाँ पर बच्चों देखेंगे वन टू और यहाँ पर क्या है वन टू थ्री, यहाँ पर तीन है चेहरे, यहाँ पर दो हैं। तो बच्चों एक गलती है। उसके बाद यहाँ देखेंगे बच्चों ये जो लड़की बैठी है इसके हाथ में कटोरा है, दूसरे में नहीं है, लेकिन यहाँ क्या है दूसरे हाथ में भी है। तो बच्चों दूसरी गलती है यहाँ पर। अब देखेंगे बच्चों नेक्स्ट, यहाँ पर बच्चों कोई भी वस्तु नहीं है, लेकिन इस चित्र में क्या है यहाँ पर ये बाउल रखा हुआ है, तो तीसरी गलती है। उसके बाद बच्चों यहाँ पर तीन बाउल हैं और यहाँ पर क्या है एक बाउल है, तो बच्चों चौथी गलती यहाँ है। अब बच्चों ये जो लड़की बैठी है इसके पीछे जो है यहाँ पर एक लड़की है, जबकि यहाँ पर कोई लड़की नहीं है, तो यहाँ पर पांचवी गलती है। तो बच्चों आप इस तरीके से इसमें गलतियों को फाइंड आउट करेंगे और सर्कल कर देंगे। अब नेक्स्ट है सर्दियों के कपड़े बनाने वाली एक फैक्ट्री में अलग अलग प्रकार के कपड़े बनाए जाते हैं, जैसे कि स्वेटर, कोट, जैकेट, टोपियाँ आदि। इस फैक्ट्री में एक महीने में बनाए गए कपड़ों की संख्या इस प्रकार है। स्वेटरों की संख्या है 2820, कोट की संख्या है बारह सौ अड़सठ यानी कि एक हज़ार दो सौ अड़सठ, जैकेटों की संख्या है तीन हज़ार नौ सौ अस्सी और टोपियों की संख्या है दो हज़ार छः सौ अट्ठानवे। अब फैक्ट्री के मैनेजर ने एक महीने में बनाए गए कपड़ों की संख्या को प्रदर्शित करने का एक सुंदर तरीका सोचा है। उसने एक संख्या फूल बनाकर उसमें अलग अलग प्रकार के कपड़ों का जोड़ लिखने का निर्णय लिया है। आइए आप भी इस संख्या फूल को पूरा करने में मैनेजर की मदद कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर है स्वेटरों, जैकेट और कोट की संख्या। तो स्वेटर कितने हैं 2820, जैकेट कितनी है 3980 और कोट की संख्या कितनी है एक हज़ार दो सौ अड़सठ। तो यहाँ लिख लेंगे। अब इन्हें जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद कितना आता है आठ हज़ार अड़सठ। It means sweater, jacket और कोट की संख्या है आठ हज़ार अड़सठ। अब ऐसे ही नेक्स्ट है स्वेटरों, टोपियों और कोट की संख्या लिखनी है यहाँ पर। तो स्वेटर कितने हैं 2820, टोपी कितनी है दो हज़ार छः सौ अट्ठानवे और कोट है एक हज़ार दो सौ अड़सठ। अब इन्हें प्लस कर लेंगे सभी को, तो प्लस करने पर कितना होता है टोटल छः हज़ार सात सौ छियासी, तो यहाँ पर लिख देंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है स्वेटरों और कोट की संख्या कितनी है, तो स्वेटर है दो हज़ार आठ सौ बीस और कोट है एक हज़ार दो सौ अड़सठ।
तो प्लस करने पर कितना होता है? चार हज़ार अट्ठासी। इट मीन्स टोटल है चार हज़ार अट्ठासी। नेक्स्ट है जैकेट और कोट की संख्या। जैकेट कितनी है? जैकेट है तीन हज़ार नौ सौ अस्सी और कोट कितने हैं? एक हज़ार दो सौ अड़सठ। तो प्लस कर लेंगे, कितने हो गए टोटल? दोनों को मिलाकर हो गई कुल संख्या पाँच हज़ार दो सौ अड़तालीस। अब नेक्स्ट है जैकेटों और टोपियों की संख्या। जैकेट तीन हज़ार नौ सौ अस्सी हैं और टोपियां हैं दो हज़ार छः सौ अट्ठानवे। प्लस कर लेंगे, टोटल कितना हुआ? छः हज़ार छः सौ अठहत्तर। तो आप इन्हें इस तरीके से प्लस करके लिखेंगे। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.